झील को डिस्कस कर लेते हैं भाई। झील भाई 34 परसेंट के आसपास आज भागा एक ही दिन में भाई, सारे इसने रिकॉर्ड ब्रेक कर दिए, ध्वस्त कर दिए सारे रजिस्टेंस। क्यों भागा है, अब आगे क्या करना चाहिए? और इससे पहले अगर आपने वीडियो मेरी नहीं देखी झील वाली, जब पके पकाए स्टॉक्स में मैंने डाली तो दो ऊपर आ रही है, इसको देख लेना। और भागा क्यों है तो इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इशू थे, आपको पता ही था, इसमें बिगेस्ट रोल बैक हुआ है जी में। और जो रिसेंट डेवलपमेंट हुआ EGM for removal of director is changing sentiment for the group और said Santosh Meena head of research. और इसकी वजह से आप देख सकते हैं स्टॉक में तेज़ी आई है। और Zee has a big brand and network along with strong operation where the only concern was management. और मैनेजमेंट का कंसर्न था और वो मैनेजमेंट चेंज हो गया है, तो उस वजह से स्टॉक काफ़ी भागा है। Share of Zee group firm surge a day after two director quit. और मैनेजमेंट चेंज होने की वजह से स्टॉक्स में काफ़ी सारी तेज़ी आई है। अब देख लेते हैं चार्ट पर। और चार्ट पर देखो हमने डिस्कस किया था जब ये एक सौ सत्तर रुपये के आसपास था। अभी आप लोग कहोगे भाई हमने तो आपकी वीडियो नहीं देखी, कब आपने भाई डिस्कस किया? तो डिस्कस मैंने किया था, लास्ट में वीडियो आ रही होगी उसको देख लेना और देख लेना भाई मैंने क्या बताया था। मैंने कहा था शॉर्ट टर्म में कर सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए मुझे कोई पोर्टफोलियो लायक ज़्यादा पसंद नहीं है, पोर्टफोलियो में रखने लायक झील मैं नहीं रख पसंद करता हूँ इतना। और शॉर्ट टर्म में मैंने बताया था आप आराम से कर सकते हैं इसको। आ, उस समय मैंने बताया था आप दो सौ पच्चीस दो सौ रुपये तक आराम से कर सकते हैं इसमें शॉर्ट टर्म के लिए। तो अच्छा खासा प्रॉफिट दे दिया इसने, एक ही दिन में चौंतीस परसेंट भाग गया है और पहले भी ये थोड़ा सा भाग गया था, तो लगभग लगभग चालीस परसेंट के आसपास प्रॉफिट्स में हैं आप। तो पासली प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, कल थोड़ा सा और भागने दो और उसके बाद प्रॉफिट पासली बुक कर सकते हो। और आपको अगर पसंद है तो लॉन्ग टर्म में रख सकते हो, मैं तो अवॉइड करूँगा बिल्कुल ही। तो ये स्ट्रेटजी है। आर एस आई देखोगे तो ओवरबोट हो गई है और यहाँ पर देखोगे तो बाई सिग्नल बन गया है। तो ये है, अब तो देखो भागते हुए स्टॉक के पीछे मैं नहीं जाऊंगा बिल्कुल भी। अब ये इतना भाग गया है तो यहाँ से कभी भी प्रॉफिट बुकिंग आती, कभी भी फंस सकते हो और बीच में गैप भी छोड़ दिया है तो प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है कभी भी। तो अब बिल्कुल भी इसमें फंसना नहीं है। बेशक मोमेंटम है इसमें स्टॉक में, आ, हो सकता है एक दिन और भागे, एक दो दिन, और उसके बाद फिर इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, तो बिल्कुल ही आ, आ, मोमेंटम चेस। वैसे देखो अभी कुछ लोग हो सकते हैं कि आपको कहें कि अभी मोमेंटम चेस करो, लेकिन मोमेंटम चेस में फंसने का चांस रहता है और आपको पता है मैं कभी भी ऐसा नहीं करता हूँ। और स्टॉक में कभी भी मैं ऐसा नहीं कि जब ये गिरा पड़ा था यहाँ एक सौ सत्तर के आसपास तब मैं कह दूँ कि हाँ ये ऐसा था वैसा था, बिल्कुल ही बेकार हो गया और अभी आज भाग गया तो ये बहुत ही अच्छा हो गया। तो इस तरीके से मेरे व्यू तो चेंज होते नहीं, जो मेरे व्यू पहले थे वो अभी हैं। और वीडियो देख लेना, यहाँ लास्ट में आ रही है, पता चल जाएगा आपको। बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो। सुननी सबकी है, करनी अपनी है। चैनल पर नया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।